पब्लिक टीवी आपकी आवाद यूपी के संबल में तीन दिन पूर्व किसान की घर पर सोते समय गलारेत का हत्या कर देने वाली घटना का पुलिस ने चुकाने वाला खुलासा किया है आपको बता दे कि मरतक सोंबीर की हत्या किसी ओर ने नहीं बलकि उसकी पत्नी गायत्तिरी ने अवेज संबंदों में बाधक बनने पर अपने प्रेमी की साथ मिलका पती को मौत के घार उतारा था फिलाल पुलिस ने आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को गिरफतार कर हत्या में प्रियोप्त चा को बरामत कर लिया है आपको बता दे कि ये पूरा मामला संबल जिले के घनारी थाना छेत के गाउं दिनोरा का है जहां गाउं निवासी सोंबीर की 27 मई की रात को घर में सोते समय गला काट का हत्या कर दी गई थी जिसके बाद मुरतक के पिता की तैरीर पर पूलिस ने शक्क के अधार पर दो लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्श कर जाजपरताल शुरू कर दी थी जाश परताल में पुलिस ने मिर्तक की पतनी गायतरी को हिरासत में लेकर सक्ती से पूछताश की तो उसने प्रेमी के साथ मिलकर घटना को अंजाम देने की बात कबूल की पुलिस के अनुसा गायतरी के गाव निवासी राजन नामक यूबग जो कि उसका चचेरा ससुर लगता है से अभेस संबन थे जिसकी जानकारी होने पर सौंबीर ने कई बार पतनी से मना किया लेकिन गायतरी और उसका प्रेमी नहीं माने इसके बाद जब सौंबीर पतनी के अवेस संबन्दों में बाधक बनने लगा तो पतनी ने अपने प्रेमी और उसके साती राजीव के साथ मिलकर पती की गला काट कर हतिया कर दी पुलिस ने काईतरी और उसके प्रेमी राजन को गिरफतार कर हत्या में प्रियोग किया गया चाको भी बरामत कर लिया गया वहें तीसरा आरोपी राजी वावी पुलिस पकड़ से दूर है जिसको जल्द गिरफतार करने की पुलिस बात कह रही है जब इसमें और गहनता से पोस्तार की गई तो निकल के आया कि इसमें जो उसकी पत्नी है मिर्तक की पत्नी और उसका चचिया ससूर और उसका एक साथी तीनों मिल करके ही उसके पती की हत्या किये हैं और इसमें पूरा करम ये निकल के आया कि ये जो महिला है महिला का विबाद चल ला था घर में विवाद हुआ जिसके कारण उसको अलग कर दिया गया था घेर में रहती थी अपने पती के साथ में और उसका अपने चचिया ससूर से अवैज संबन चला था चचिया ससूर के पत्नी की बहुत पहले डेथ हो चुकी थी वो भी खाली था और इस चकर में इनका अवैज संबन कांटिनू था बार बार इनके परिवार में विवाद होता था और ये जो मिर्तक था सोंबीर इनके आपसी प्रेम संबन जो चल रहा था उसमें बाधक बन रहा था इस क्रम में अब ये पकड़े गए हैं अभीक्ता राजन और अभीक्ता वो है भी पकड़ी गई है और इनका एक साथ ही जो फरार है उसको भी जल्द से जल्द गिर्पतारी की जाएगी सभी की गिर्पतारी करके इनको विदिक्कारवाई की जा रही है